चलिए दोस्तों आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन आपके सामने है, question number 44, T S Grewal. Let's see. सबसे पहले हम क्या करते हैं, मार्किंग करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमको फॉर्मेट में पुट करना है वैल्यूज को। तो चलिए, शुरुआत हमेशा होती है एडिशनल इंफॉर्मेशन से। एडिशनल इंफॉर्मेशन इस क्वेश्चन में नहीं है। उसके बाद हम आते हैं किस पे, नोट टू अकाउंट्स पे। नोट टू अकाउंट्स यहाँ पे है, ठीक है। तो रेड पेन से मैं मार्किंग कर लेता हूँ यहाँ पे। ये आप देख सकते हैं सरप्लस है, किधर आता है, ओ वन में, ठीक है। अब सीधे हम आते हैं इधर, आ, शेयर कैपिटल आप देखिए तो शेयर कैपिटल में आप देख सकते हैं पिछले साल 6 लाख के शेयर कैपिटल था, अभी 8 लाख का हो गया है, मतलब it is a financing activity. Okay, now let's come to the reserve and surplus. तो ये नोट नंबर लिखा हुआ है, इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में आ जाइए, पिछले साल 1,50,000 थे, इस साल 1 लाख है। हमने लायबिलिटी पे की है, ये कौन सी एक्टिविटी है, फाइनेंसिंग है। अगर यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह दिया रहता तो फिर हम और इस पे चर्चा करते, क्योंकि वो इंटरेस्ट है वो फिर हमारा ऑपरेटिंग में भी आ जाता है और फाइनेंसिंग में अलग से भी आता है ना, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये बोरोइंग्स जो है कम हो रही है, तो एक फाइनेंसिंग एक्टिविटी तो ये हो गई, इस पे इंटरेस्ट देना है तो वो दूसरी फाइनेंसिंग एक्टिविटी हो जाती है। तो इन बातों का ध्यान रखना है, तो वहां पे दो एफ लिखने पड़ेंगे आपको। चलिए अब यहाँ पे ट्रेड पेबल्स है, तो यहाँ पे ये आएगा आपका ओ थ्री में, याद है आपको। हम्म, उसके बाद चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। टेंजिबल एसेट्स पिछले साल 5,60,000 के थे, इस साल 8,50,000 के हैं। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि हमने और एसेट्स खरीदे हैं, ये आपका इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। कौन सी एक्टिविटी हो गई है? ये है आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, ठीक है। आउटफ्लो हो रहा है, इनफ्लो हो रहा है, ऑब्वियस सी बात है आउटफ्लो हो रहा है, पैसे आपके पास से जा रहे हैं क्योंकि आपके टेंजिबल एसेट्स बढ़ रहे हैं। तो ये आपका 2,90,000 मेरे ख्याल से डिफरेंस आएगा, 850 माइनस 560 है ना, 3 लाख में से 10,000 कम। तो ये हो गया आपका investing activity. Non current investment है 160 232, तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि हमने इन्वेस्टमेंट्स में पैसे डाले हैं। This is also investing activity and the amount would be how much, 40 and 32, 72,000। तो ये 72,000। यहाँ पे भी देख लें क्या, ये आप देखिए ओ थ्री में आता है। ओ थ्री का याद है आपको, ओ थ्री में हम क्या करते हैं, ये इसको प्लस करते हैं और आई ए डी एल को माइनस करते हैं, राइट। तो यहाँ पे 48,000 था ट्रेड पेबल और क्या हो रहा है, कम हो रहा है। Decrease in liability, decrease in liability क्या करना चाहिए, माइनस करना चाहिए। तो माइनस कितना करना चाहिए, 8,000, राइट। अब आइए यहाँ पे करंट इन्वेस्टमेंट, तो करंट इन्वेस्टमेंट आपका कैश एंड कैश इक्विवेलेंट होता है, इसको आपको कुछ भी नहीं करना है, ध्यान है।
इन्वेंट्रीज है ओ थ्री में आएगा, देख लीजिए कि इन्वेंट्रीज में क्या हो रहा है, 82 थी और 76 इन्वेंट्रीज हमारे करंट एसेट्स हैं, करंट एसेट कम हो रहे हैं, कितने से कम हो रहे हैं, 6000 से कम हो रहे हैं, तो decrease in asset, decrease in asset को क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे, ये आपका एक, ये भी आपका ओ थ्री में आएगा, तो डिक्रीज इन एसेट को हम प्लस करते हैं 6000 से, और ये 92 और ये भी आपका डिक्रीज हो रहा है तो इसको भी हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे, तो 92 माइनस 40 कर दीजिए पहले, 52 एंड देन प्लस 54,000, तो ये हो जाएगा 54,000, इसको भी मैंने कर दिया प्लस, ठीक है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट तो कुछ नहीं करना है, ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, ये आपका जो करंट इन्वेस्टमेंट है ना, that's will like be treated as cash and cash equivalent, ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, ठीक है ना। तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट और करंट इन्वेस्टमेंट आप देख लीजिए कि साल के शुरुआत में कितना था, तो साल के शुरुआत में था हमारे पास, अ, 134 प्लस 70, कितना हो जाता है 134 प्लस 70, ये हो जाता है टू लाख एंड फोर थाउजेंड हमारे पास था, टू लाख फोर थाउजेंड हमारे पास था। अब कितना है, अब है, अ, 94 प्लस 50 दैट इज 144, तो अब है 144, तो आपका कैश क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो मतलब 60,000, इसका डिफरेंस कितना है 60,000, 60,000 का आपका outflow. This should be the answer of your cash flow statement, right. ठीक है, तो अभी क्या करना है, अभी आप बस फटाफट फॉर्मेट बनाइए, मेरा तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, कॉपी पेस्ट मैंने किया, आपको फॉर्मेट बनाना पड़ेगा डेफिनेटली यहाँ पे, और फॉर्मेट ये रहा आपके सामने, ठीक है। हालांकि यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ओ वन है, ओ वन के बाद सीधे ओ थ्री है, ओ टू कहीं है ही नहीं, ओ थ्री है ओ वन के बाद और ओ टू कहीं भी नहीं है, और उसके बाद थोड़ा बहुत इन्वेस्टिंग है, फाइनेंसिंग है, हालांकि बहुत छोटा सा क्वेश्चन है। तो चलिए पहले मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ। हाँ, तो मैं सीधे सीधे अभी ओ वन, ओ वन में क्या है, current year minus previous year, तो ये हो जाएगा 4 लाख माइनस 3 लाख। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ surplus current year minus previous year, ठीक है, कितना 4 माइनस 3, तो 4 लाख माइनस 3 लाख। ये थोड़ा प्रेजेंटेशन पे ध्यान दीजिएगा एग्जाम के अंदर, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद ओ थ्री पे आ जाते हैं। चलिए, तो ओ थ्री में ओ टू तो है नहीं, तो ओ थ्री में सबसे पहले ये माइनस हो रहा है, माइनस वाले को छोड़ दो, अब प्लस वाले पे आ जाओ पहले। तो पहले इन्वेंट्रीज और ट्रेड रिसीवेबल्स को प्लस करना है, ठीक है। ये आपका इधर आएगा, इधर कुछ भी नहीं है, ओ टू है ये आपका, ओ टू में कुछ भी नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इन्वेंट्रीज और ट्रेड रिसीवेबल्स, ठीक है। इन्वेंट्रीज कितनी है, इन्वेंट्री 6000 से बढ़ रही है और ट्रेड रिसीवेबल्स 54,000 से बढ़ रही है। और क्या था, ट्रेड पेबल्स, ट्रेड पेबल्स जो है आपका कितने से, 8,000 से कम हो रहा है। तो 54 प्लस 6 60, 60 माइनस 8 कितना हो जाता है, 52,000, ठीक है। तो the 154 the inflow, cash inflow है ना, तो कैश फ्रॉम, और कुछ है नहीं, ध्यान रखना ऑपरेटिंग में, छोटा सा क्वेश्चन है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी 1,52,000, ठीक है। आंसर एक बार देख लेते हैं अपन, एक second. Question number 44, 152, right, ठीक है। अब ये हो गया। अब हम आते हैं सीधे इन्वेस्टिंग पे। तो इन्वेस्टिंग में हमको क्या-क्या दिख रहा है, परचेज ऑफ टेंजिबल एसेट और purchase of non current investment है, और कुछ भी नहीं, ठीक है। तो ये इन्वेस्टिंग है, purchase of tangible asset, asset and purchase of, uh, क्या था, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, ठीक है। कितना कितना है देख लेते हैं। ये है आपका 290 एंड 72, 290 एंड 72, 290 एंड 72। तो कुल मिला के ये कितना हो जाता है, 362। ये आपका है कैश यूज्ड इन इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, ठीक है। नेगेटिव ही है एक्चुअली, है, ध्यान रखिएगा, गलती से आप फिर टोटल में गलती ना कर दें। अब उसके बाद बचता है फाइनेंसिंग। तो फाइनेंसिंग में एक है आपका इश्यू ऑफ शेयर्स और दूसरा है repayment of long term borrowings, ठीक है। तो इश्यू ऑफ शेयर्स कितना है, 2 लाख रुपए के शेयर्स इश्यू किए, और दूसरा है repayment of long term borrowing, कितना बोरोइंग्स हमने रिपे किया है, 50,000, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड ये गया आउटफ्लो, ठीक है ना। तो कितना हो जाता है, one lakh and fifty thousand का इनफ्लो। तो अभी क्या करते हैं हम, याद है ना आपको, net increase in cash and cash equivalent, ये आपका सी है, ये है बी है और ऑपरेटिंग ए है, तो A plus B plus C है ना, वो था आपका 152 इनफ्लो माइनस 362 आउटफ्लो और प्लस 150 इनफ्लो। तो 152 plus 150 minus 62 that is, एक सेकेंड एक सेकेंड, 152,000 माइनस थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड प्लस वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो 60,000 का आ रहा है आउटफ्लो, 60,000 का आउटफ्लो, ठीक है ना। ये नेट इंक्रीज अब साल के शुरुआत में कितना था तो वो उसका हमने यहाँ पे लिखा था, साल के शुरुआत में था टू लाख फोर थाउजेंड, दोनों को मिलाएंगे आप, current investment and cash and cash equivalent को ध्यान रखिएगा इस बात का। तो टू लाख फोर थाउजेंड, तो ये आपका टू लाख फोर थाउजेंड, ठीक है, और ये हो जाएगा one lakh and forty four thousand, ठीक है, डन, क्लियर है। तो अगला क्वेश्चन भी खुद से ट्राई कीजिए, नहीं बनता है तो फिर आप लेक्चर देख सकते हैं। चलो मिलते हैं फिर, बाय बाय।